हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज हम जानते हैं alcohol के प्रिपरेशन का एक और मेथड, और इस मेथड में alcohol को alkenes से बनाया जा सकता है। यानी इस जो इन्फॉर्मेशन आज हम देखेंगे, इस इंफॉर्मेशन से एल्कीन का रिएक्शन भी इसको मान सकते हैं और alcohol का प्रिपरेशन भी इसको मान सकते हैं। तो यानी एल्कीन में भी इसको आप पढ़ सकते हैं रिएक्शन को, और alcohol के प्रिपरेशन में भी इस रिएक्शन को पढ़ सकते हैं। रिएक्शन है hydroboration -Oxidation. Hydroboration -Oxidation जो है वो दो रिएक्शंस का समावेश है। It is addition reaction. This addition reaction has two reactions, दो रिएक्शन से बना हुआ है। The first part is called as hydroboration and it involves addition of boron atom to carbon atom of double bond. जो पहला हिस्सा है उसे hydroboration कहते हैं और उसमें बोरोन एटम जो है वो कार्बन कार्बन द्विबंध के कार्बन पर जाके जुड़ता है। The second part is called as oxidation and it involves hydrolysis of alkylborane to yield alcohol. जो दूसरा हिस्सा है वो केवल केवल alcohol का प्रिपरेशन है। फर्स्ट जो पार्ट है जिसे hydroboration कहते हैं वो एल्कीन का रिएक्शन है। एल्कीन के रिएक्शन से जो हमें एल्काइल बोरेन प्राप्त होगा उसका अगर oxidation करें और हाइड्रोलिसिस करें तो alcohol प्राप्त होगा। तो पहला हिस्सा, पहला पार्ट एल्कीन का प्रॉपर्टी या एल्कीन की रिएक्शन, और सेकंड पार्ट है alcohol का प्रिपरेशन। सेकंड पार्ट भी दो हिस्सों, दो तरह से किया जा सकता है, दोनों पार्ट्स हम देखेंगे। ओवरऑल रिएक्शन जो टोटल दोनों को मिलाकर hydroboration और oxidation दोनों को मिलाकर जो रिएक्शन है वो है addition of water molecule to a double bond. कोई भी एल्कीन लेंगे उस पर देखिए एल्कीन हमने लिया है, इस पर इससे जो प्रोडक्ट हमें मिला है वो है alcohol. यानी इस डबल बॉन्ड पर यहाँ H और यहाँ OH जुड़ने के बाद हमको ये प्रोपेनॉल, वन प्रोपेनॉल मिला है और प्रोपीन से हम शुरू हुए थे। तो यानी ओवरऑल रिएक्शन जो है उसमें addition of water molecule to a double bond होता है, डबल बॉन्ड पर एक वाटर मॉलिक्यूल का एडिशन होता है। तो देखें ओवरऑल रिएक्शन को हम किस तरह से लिख सकते हैं। पहले पार्ट में B H three in T H F, B H three जो है बोरेन जो है ये डाईबोरेन के रूप में रहता है, बहुत अस्थायी होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है बोरोन इसमें, और ये टी एच एफ सॉल्वेंट में इसलिए स्थायी रहता है क्योंकि टी एच एफ अपने इलेक्ट्रॉन्स बोरोन को देके उसको थोड़ा बहुत स्थायी करता है, लेकिन थोड़ी ही देर में B H three B two H six में परिवर्तित हो जाता है।
प्रोपीन जो यहाँ एग्जांपल दिया हुआ है या कोई एल्कीन, एल्कीन के साथ ये बोरेन का रिएक्शन होने से ट्राई एल्काइल बोरेन प्राप्त होता है। ये हिस्सा एल्कीन के रिएक्शन में आता है जो कि आपके फर्स्ट ईयर के सिलेबस में है। और ट्राई एल्काइल बोरेन जो प्राप्त हुआ उसका हाइड्रोजन पेरोक्साइड और एल्कलीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड या हाइड्रोक्साइड आयन की उपस्थिति में हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ अगर हम oxidation और हाइड्रोलिसिस करते हैं तो हमें प्रोपेनॉल मिलता है। इसके अलावा यहाँ से यहाँ तक आने में trialkyl borane से वन प्रोपेनॉल तक आने में एक और रिएक्शन भी है जिसको हम आगे आगे पढ़ेंगे और वो कहलाता है कार्बोनाइलेशन, और कार्बोनाइलेशन के बाद हाइड्रोलिसिस। हम इसका स्टीरियोकेमिस्ट्री देख लेते हैं। स्टीरियोकेमिस्ट्री ये है रीजियो सेलेक्टिव रिएक्शन। रीजियो सेलेक्टिव जैसे कि मैंने इससे पहले वाले वीडियो में भी आपको बताया था, रीजियो मत, रीजियो शब्द आया है रीजन से, यानी क्षेत्र, सिलेक्टिव यानी चयन। तो किसी एक क्षेत्र का चयन करके, रीजन का सिलेक्शन करके ये रिएक्शन हुआ है। किस तरह से इस बात को कह सकते हैं, वो ये कि ये जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, इसमें ये जो कार्बन है इसमें सी एच है यहाँ पर, और ये जो कार्बन है ये सी एच टू है। तो सी एच वाले कार्बन पर आप देखें हाइड्रोजन जाके जुड़ा है और सी एच टू वाले कार्बन पर ओ एच जुड़ा है, उल्टा नहीं हुआ है। तो देखिए सी एच कार्बन पे एच का जुड़ना और सी एच टू कार्बन पे ओ एच का जुड़ना एंटी मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार आता है। और इसका मतलब ये भी है कि क्षेत्र का चयन हुआ है, रीजियो सिलेक्शन हुआ है, उसी जगह पे वो आ, के एक निश्चित जगह पे ही एच और एक निश्चित जगह पे ही ओ एच जाके जुड़ता है, इसीलिए इसे रीजियो सेलेक्टिव रिएक्शन कहते हैं और ये एंटी मार्कोनिकॉफ नियम का पालन करता है। ये सिन एडिशन भी है स्टीरियोकेमिस्ट्री में। सिन एडिशन का मतलब है कि एक ही दिशा से एटम्स का जुड़ना। हम जब इसका मैकेनिज्म पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि प्रोपीन से जब हम ट्राइअल्काइल बोरेन में आए तो बोरोन और हाइड्रोजन एक ही दिशा से इस एल्कीन या कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में जाके जुड़े, तो इसलिए इसे कहते हैं syn addition of hydrogen and boron to alkene. आइए अब इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं। मैकेनिज्म में दो हिस्से हैं, मैकेनिज्म ऑफ hydroboration oxidation दो हिस्से हैं। पार्ट वन में हम hydroboration पढ़ेंगे। जो hydroboration है वो मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार होता है। अभी हम ये हमने सुना कि जो ये रिएक्शन है ओवरऑल रिएक्शन एंटी मार्कोनिकॉफ नियम के हिसाब से है, लेकिन जो पहला स्टेप है वो मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार है और सिन एडिशन इसमें होता है। ये देखिए प्रोपीन के मॉलिक्यूल के एग्जाम्पल को ही हमने यहाँ उठाया है और इसमें ये सी डबल बॉन्ड सी, इस ये सी एच और यहाँ पर सी एच टू, और यहाँ पर जो है बोरोन जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है हाइड्रोजन की तुलना में यहाँ पर, और ये क्योंकि इलेक्ट्रॉन न्यून है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसलिए पाई बंध के इलेक्ट्रॉन्स की ओर ये अट्रैक्ट होता है।
इन स्टेप्स को हम नाम देते हैं ए बी सी। तो ये पहला ए स्टेप हुआ और पहले जब जैसे ये दोनों मॉलिक्यूल्स आपस में आते हैं तो ये एक पाई कॉम्प्लेक्स का निर्माण करते हैं जिसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा बोरोन आकर्षित होता है। तो this is called as pi complex. इसके बाद सिन एडिशन होगा। सिन एडिशन और मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार होगा। मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार जो पॉजिटिव हिस्सा होता है या इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है वह उस कार्बन से जुड़ता है जिसपे पहले से उपस्थित हाइड्रोजन पहले से उपस्थित हाइड्रोजन की संख्या अधिक हो। तो देखिए यहाँ पर पहले से उपस्थित हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पर सी एच टू, इसी पे जाके ये बोरोन इसने अपना बॉन्ड बनाया और जो हाइड्रोजन है ये बी एच बॉन्ड था वो हाइड्रोजन बोरो बोरेन का उसने कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया। यहाँ जो मैंने रिएक्शन मैकेनिज्म को समझाने के लिए राइट रॉन्ग राइट रॉन्ग का निशान लगा रखा है। रॉन्ग मतलब क्रॉस मतलब बॉन्ड ब्रेकिंग एंड राइट मतलब बॉन्ड ब्रेक मेकिंग। तो ये नया बंध बन रहा है, ये पुराना बंध जो बोरोन और हाइड्रोजन के बीच में था जो कि यहाँ था, देखिए पूरा सॉलिड बॉन्ड है, कंप्लीट बॉन्ड है, वो टूटने लगा है और यहाँ पर कोई बंध पहले नहीं था तो वो ये बंध नया बनने लगा है। सी सी के बीच में डबल बॉन्ड था तो पाई बॉन्ड टूटने लगा है। इस तरह से आप देखते हैं कि दोनों ही बोरोन और hydrogen carbon carbon double bond पर एक ही दिशा से जुड़ रहे हैं, इसलिए इसे सिन एडिशन कहा जाता है। जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव हिस्सा वो उस कार्बन से जुड़ा जहाँ पर हाइड्रोजन ज़्यादा है, इसीलिए इसको मार्कोनिकॉफ एडिशन कहा जाता है। इस तरह से एक four atom cyclic transition state का निर्माण हुआ। और इसके बाद जब ये बंध जो टूटने थे वो टूट जाएं और जो बनने थे वो बन जाएं, उसके बाद जो हमें ये प्राप्त होगा वो मोनो अल्काइल बोरेन इस चरण के आखिर में प्राप्त होगा, जो कि हमने जिसको सी नाम दे रखा है। ये ए, ये बी और ये सी। इन देखिए कि ए बी सी एक बार होने के बाद एक बोरेन का जो एक हाइड्रोजन है, तीनों हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन वो एक एल्काइल ग्रुप से प्रतिस्थापित हो गया। इसी प्रकार से अगर हम ए बी सी को और दो बार रिपीट करें तो ये दोनों हाइड्रोजन के स्थान पर फिर ये alkenes जुड़ जाएंगे और हमको ट्राई अल्काइल बोरेन अंत में पार्ट वन जो है hydroboration रिएक्शन के अंत में हमको ये ट्राई अल्काइल बोरेन मिलेगा। जो स्टूडेंट्स इसको एल्कीन के लिए फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं वो स्टीरियो केमिस्ट्री में लिखेंगे कि ये मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार और स्टीरियो केमिस्ट्री में लिखेंगे सिन एडिशन। जो इसको alcohol के लिए पढ़ रहे हैं वो लिखेंगे anti Markovnikov rule regio selection में और लिखेंगे सिन एडिशन। अब देखते हैं कि पार्ट टू में क्या होता है। पार्ट टू है oxidation और हाइड्रोलिसिस। इसमें हम जो ट्राई अल्काइल बोरेन पार्ट वन में हमको मिला है hydroboration रिएक्शन के दौरान हमको जो के द्वारा जो हमको प्राप्त हुआ है उस पर फोकस करते हैं। तो देखिए Oxidation and hydrolysis. Trialkyl borane को हमने लिया और इसका रिएक्शन करवाया H two O two and O H minus alkaline hydrogen peroxide से। एल्कलीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड से हम जब करते हैं तो O H minus hydrogen peroxide का हाइड्रोजन लेके चला गया और बचा है एच ओ ओ माइनस। ये न्यूक्लियोफाइल जो है वो इस बोरोन पर जो कि इलेक्ट्रॉन न्यून होता है उस पर अपने इलेक्ट्रॉन्स देके एक बंध बनाता है। इस पार्ट, इस रिएक्शन को, इस स्टेप को हम नाम देते हैं ए, और जिसकी वजह से बोरोन और ऑक्सीजन के बीच में बंध बनता है। ये देखिए बोरोन और ऑक्सीजन के बीच में बंध बना और ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में बंध तो परऑक्साइड में होता ही है। इस तरह से ये ओ ओ एच बोरोन से जाके जुड़ा। अब रिएक्शन को अच्छी तरह से समझा, समझाने के लिए यहाँ तीन थे और जो दो को हमने यहाँ रखा और तीसरे अल्काइल ग्रुप को यहाँ पर हमने ऊपर लिख दिया। तो ये जो हमें इंटरमीडिएट बना ये अनस्टेबल है, इंटरमीडिएट स्पीशीज़ है जो कि न्यूट्रल है। और उसके बाद स्टेप बी में आप देखिए जो ऑक्सीजन क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड क्योंकि अनस्टेबल होता है तो इसीलिए ऑक्सीजन ऑक्सीजन बंध के इलेक्ट्रॉन ये वाला ऑक्सीजन अपनी ओर आकर्षित करके ले जाएगा, जिसके फलस्वरूप दोनों इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन के, इस ऑक्सीजन के ऊपर चले गए तो ये बंध टूट जाएगा। इस बंध के टूटने पर मिलेगा हमें ओ एच माइनस जो कि निकल के हट जाएगा। और ये जो ऑक्सीजन है क्योंकि उसको इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, इसके इलेक्ट्रॉन के बॉन्ड, इसके बंध के इलेक्ट्रॉन्स साथ वाला ऑक्सीजन ले गया, तो अपनी कमी को पूरा करने के लिए ये बोरोन और कार्बन का ये बॉन्ड इधर से यहाँ शिफ्ट होगा और एक नया बंध बनेगा ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में, जो कि आप देख रहे हैं कि O C H two C H two C H three. ये देखिए ये O C H two C H two C H three, वो चीज़ यहाँ दिखाई गई है। अब यहाँ पर ये हुआ कि दो अल्काइल ग्रुप्स और यहाँ पर जुड़े हुए हैं, ये तीसरा अल्कोक्सी, ये जो है तीसरा है वो अल्काइल ग्रुप की जगह पर अब ये अल्कोक्सी ग्रुप ने परिवर्तित हो गया क्योंकि यह कार्बन अब इस ऑक्सीजन के साथ बंध बना चुका है। और बोरोन के जो ऊपर है तीन एटम्स, तीन बॉन्ड्स वो बन गए हैं यहाँ पर। इस तरह से जो है hydrogen H O O minus hydrogen peroxide और एल्कली के साथ एक एक करके ये दोनों भी एल्काइल ग्रुप्स भी रिप्लेस हो जाएंगे। यानी ए बी और ए और बी को रिपीट करते जाइए हाइड्रोजन पेरोक्साइड और हाइड्रोक्सी आयन के साथ, तो ये सारे जो सी बी सी बॉन्ड हैं वो बी ओ सी बॉन्ड में परिवर्तित होते जाएंगे। तो इस तरह से आखिर में हमको एक बोरेट एस्टर मिलता है। तीनों एल्काइल ग्रुप जो है वो एल्कोक्सी ग्रुप में परिवर्तित हो जाते हैं। अब इसका जो है रिएक्शन वो होगा हाइड्रोक्साइड आयन से। हाइड्रोक्साइड आयन जो सॉल्यूशन में पड़ा हुआ है वो ओ एच माइनस अपने इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल है ये इलेक्ट्रॉन न्यून इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बोरोन को उसने अपने इलेक्ट्रॉन्स दिए और जिससे बोरोन ऑक्सीजन हाइड्रोजन, ये जो बॉन्ड है ये तैयार हुआ बोरोन और ऑक्सीजन का। ये माइनस है, ये न्यूट्रल है, सॉरी ये माइनस है, ये न्यूट्रल है, तो माइनस और न्यूट्रल से के रिएक्शन से जो बनता है स्पीशीज़ वो माइनस चार्ज वाला बनेगा। तो अब हाँ, इसको अच्छी तरह से समझाने के लिए इन तीन में से दो को हमने यूँ लिखा और तीसरे वाले को हमने इस तरह से एल्कोक्सी ग्रुप को नीचे लिखा। अब देखिए कि जो बोरोन और ऑक्सीजन का जो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स है वो ऑक्सीजन अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, जिसकी वजह से दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से चले गए, तो ये का बोरोन और ऑक्सीजन का बॉन्ड जो है टूट गया। बोरोन ऑक्सीजन बॉन्ड के टूटने पर हमको ये देखिए, इसको हम लिख सकते हैं C H two, C H two, C H three को हम लिख सकते हैं सी थ्री एच सेवन और ये ऑक्सीजन के ऊपर ओ माइनस। तो ये एल्कोक्सी जो एल्कोक्साइड आयन है वो प्राप्त हुआ और बोरोन के ऊपर से माइनस चार्ज हट गया क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स लेके ऑक्सीजन चला गया और इस बोरोन के पास बचा हुआ है ये दो एल्कोक्सी ग्रुप्स और एक ओ एच ग्रुप। अब देखिए कि इसके आखिर में इसके बाद जो है इस स्टेप को हमने दिया डी और इसका नाम दिया हमने ई। ये जो नेक्स्ट स्टेप में ये एल्कोक्साइड आयन ये हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाता है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बंध के इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन अपने ऊपर लेता है, तो ओ के ऊपर हो गया माइनस और ये बन गया C three H seven O और ये एच, ये बना हमारा alcohol प्रोडक्ट और हमको ये एनायन मिला। लेकिन हम सी, डी और ई इन तीनों रिएक्शंस को बार बार रिपीट अगर हम करते हैं दो बार और, तो हम इस C three H seven O two से हम दो alcohol के मॉलिक्यूल और प्राप्त कर सकते हैं। C three H seven O कौन सा है, ये इसी को हमने शॉर्ट करके सी थ्री एच सेवन यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से oxidation और हाइड्रोलिसिस के द्वारा हमने alcohol प्राप्त किया। लास्ट पार्ट जो है दूसरा वो है एल्काइल ट्राइल्काइल बोरेन से कार्बोनाइलेशन के द्वारा टर्शरी alcohol को प्राप्त करना। इसमें the trialkyl borane undergoes carbonylation with carbon monoxide in diglyme. ये है डाइग्लाइम जिसका हमने यहाँ पर फॉर्मूला भी लिखा हुआ है और नाम भी है लिखा हुआ है, डाइलकॉल डाइग्लाइकॉल मिथाइल ईथर भी इसे कहते हैं और bis two methoxy ethyl ether भी इसको कहते हैं। और कार्बन मोनोऑक्साइड उसमें होता है और ट्राइल्काइल बोरेन के साथ कार्बन मोनोऑक्साइड की रिएक्शन होती है किसकी उपस्थिति में, इथिलीन ग्लाइकॉल की उपस्थिति में। और जो हमें प्राप्त होता है उस पॉलीमर का फिर हम hydrogen peroxide, alkaline hydrogen peroxide की उपस्थिति में oxidation करा के हमको टर्शरी alcohol प्राप्त होता है। और जो इसमें लब्धि है टर्शरी alcohol की वो बहुत अच्छी होती है, इसलिए ये रिएक्शन की जाती है। ट्राइल्काइल बोरेन, देखो ये ट्राइल्काइल बोरेन है, ये कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड और एल्कलीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ ये दोनों रिएक्शंस के बाद ओवरऑल रिएक्शन टर्शरी alcohol का प्राप्त की प्राप्ति। मैकेनिज्म, ये मैकेनिज्म मैं यहाँ लिखना भूल गई थी, टाइटल आप यहाँ पर डाल देना। ये है ट्राइल्काइल बोरेन, उसका कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्शन हुआ और बोरोन और कार्बन के बीच में ये बंध बना। बोरोन के ऊपर आया नेगेटिव, ऑक्सीजन कार्बन के ऊपर आया पॉजिटिव चार्ज, और इसी वजह से ये जो एल्काइल ग्रुप है वो इस कार्बन के ऊपर शिफ्ट हुआ। इसको कहते हैं फर्स्ट माइग्रेशन। ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। आप देखिए कार्बन के ऊपर एक एल्काइल ग्रुप बोरोन से हटके यहाँ पर आ गया। माइग्रेशन यानी विस्थापन। अब ये जो ऑक्सीजन है वह इस बोरोन के साथ उसने अपना बॉन्ड बनाया और इस तरह से एक ऑक्सीजन के तरह का एक स्ट्रक्चर तीन का तीन एटम्स का एक छोटा सा रिंग प्राप्त हुआ। और ये छोटा सा रिंग जो है ये क्योंकि अनस्टेबल है इसीलिए ये आ, आसानी से उसके बाद आगे जाके टूट जाएगा। यहाँ पर कार्बन पर देखिए आप एक दो तीन चार, चार बॉन्ड्स थे, लेकिन यहाँ जब जैसे ही वो रिंग बना इस इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन पेयर का बोरोन पर शिफ्ट होने के बाद तो कार्बन के ऊपर तीन बॉन्ड रह जाते हैं, तो इसके इस वजह से कार्बन के ऊपर प्लस चार्ज है, बोरोन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन न्यून होने के कारण ये एल्काइल ग्रुप यहाँ पर अपने इलेक्ट्रॉन को लेके शिफ्ट हो जाता है। इलेक्ट्रॉन को लेके शिफ्ट हो गया तो कार्बन के ऊपर दोनों दो एल्काइल ग्रुप्स आ गए, यानी एल्काइल ग्रुप का ये सेकंड माइग्रेशन हुआ। ध्यान कीजिए कि बोरोन के ऊपर तीन एल्काइल ग्रुप्स थे, अब जाके बोरोन अब बोरोन के ऊपर सिर्फ एक रह गया है और ये दो जो एल्काइल ग्रुप्स हैं वो कार्बन के ऊपर आ गए हैं। क्योंकि ये स्ट्रेन्ड या तनाव वाला रिंग है इसीलिए कार्बन ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स को ऑक्सीजन ले लेता है और जिसकी वजह से ये जो और साथ ही साथ ये जो अल्काइल ग्रुप है यहाँ पर कार्बन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये है थर्ड माइग्रेशन और इसके साथ ही ये ओ माइनस होगा और साथ ही इसका पॉलीमराइजेशन भी होगा। तो टोटल जो हमको इसके बाद जो हमें मिलेगा वो है आर थ्री सी बी ओ और एन लिखा है पॉलीमर के लिए, पॉलीमर बनने के लिए, तो एक पॉलीमर बनता है। इस पॉलीमर का हाइड्रोजन पेरोक्साइड और एल्कलीन मीडियम में OH आयंस की उपस्थिति में जब oxidation और हाइड्रोलिसिस होता है तो फिर हमें मिलता है टर्शरी alcohol. तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि एल्कीन से hydroboration के बाद हमें alcohol दो प्रकार से प्राप्त हो सकते हैं, कार्बोनाइलेशन के द्वारा और एक oxidation hydrolysis के द्वारा। I hope you have understood the reactions. It is important for first year and second year also, और साथ ही साथ hydroboration रिएक्शन, hydroboration और oxidation रिएक्शन, ये दोनों ही रिएक्शंस नेम रिएक्शन में पूछे जाते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं। फर्स्ट ईयर में भी ये पूछा जाता है रिएक्शन और सेकेंड ईयर में भी इसका प्रिपरेशन पूछा जाता है। Thank you.